उसने तारीफ की और बोली, मैं इंतज़ार कर रही हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट कम दोस्त अन्विता पाठक और स्वागत करती हूं आपका kitabii Gapshap के नए सेगमेंट हम भी लेखक के एपिसोड नंबर टू में। दोस्तों, पिछले एपिसोड में आपने सुनी उज्जवल वशिष्ठ की कहानी दूसरी शादी का पहला भाग, और आज इस वीडियो में आप सुनेंगे उसी कहानी का दूसरा भाग। दोस्तों, अभी तक आपने सुना कि उत्कर्ष अपनी होने वाली दूसरी शादी से बिल्कुल खुश नहीं है, लेकिन मजबूरन उसे ये दूसरी शादी मानवी नाम की लड़की से करनी पड़ रही है। मानवी उसे समझाती है और वो शादी करने के लिए तैयार हो जाता है। अब सुनते हैं आगे। मैंने मानवी से कहा कि बस इतनी ही तारीफ, अगर उर्वीन होती तो वो आज तारीफ करते करते पूरी रात निकाल देती। वो हंसी और बोली, जल्दी आइए मिस्टर देवदास। आज मैं सही में अच्छा लग रहा था, या कहिए कि पहली बार मैं अच्छा लग रहा था। मैं घोड़ी पर बैठा हुआ सबको नाचते हुए देख रहा था। इतना खुश मैंने इन सबको पहले कभी नहीं देखा था। मैंने फिर मानवी को मैसेज किया और पूछा, ये लोग इतने खुश क्यों हैं, आज कुछ है क्या? और वो बोलती है, जी हाँ, आज आपकी दूसरी शादी है। अरे तो दूसरी शादी में इतना खुश कौन होता है भाई? अरे मेरे देवदास, ये दुनिया कहाँ कुछ समझ पाई है जो आज समझेगी। आप तो बस घोड़ी के साथ इन सबकी बेवकूफ़ियों का मज़ा लीजिए। बात चल ही रही थी कि आवाज़ आई, स्माइल प्लीज़। और ये सुनकर मैं कैमरामैन की इस मासूमियत पर हंस पड़ा। दुनिया के लिए ये फोटो इस बात की गवाही होगा कि उत्कर्ष जी शादी में बहुत खुश थे, लेकिन ये खुशी के असल मायने सिर्फ मानवी जी समझ पाएंगी। कुछ ही देर में बारात लॉन के गेट तक पहुंची और मेरी नज़र होटल के कमरे की खिड़की पर। एक लड़की वहां शादी का जोड़ा पहनकर खड़ी हुई थी। खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। और मैं चौंक गया, उर्वीन शादी का जोड़ा पहनकर वहां क्यों खड़ी है? मेरी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। इतनी देर में मैसेज का नोटिफिकेशन बजा और उसमें मानवी का मैसेज था। उसने लिखा, अरे क्या हुआ, आप मुस्कुराए नहीं, क्या मैं अच्छी नहीं लग रही हूँ? नहीं मानवी, ऐसा नहीं है, आप बहुत खूबसूरत लग रही हो, खुश रहो। बारात गेट पर थी और मैं पहली बार मानवी को देख रहा था। उर्वीन को देखना तो मात्र मेरा एक भ्रम था। मानवी को मैं देख ही रहा था कि इतनी देर में मुझे घोड़ी से नीचे उतार लिया गया। सारी रस्में हुई और फिर जयमाला की रस्म। मैंने अपने सर को झुकाया और उसने आसानी से मेरे गले में वरमाला पहना दी और वहीं हल्के से बोलती है, देखो दुनिया कैसे टकटकी बांध के देख रही है हमें। और मैं अब उसकी इस मासूमियत पर हंस पड़ा।
सब कुछ हुआ और कुछ देर बाद वो अपने रूम में और मैं अपने रूम में आ गया। मैंने अपने साथ वालों से कहा कि मैं थोड़ी देर में खुद मंडप पर आ जाऊंगा, आप लोग जाओ। सब वहां से यही कहकर चले गए कि ठीक है, हम वहीं इंतज़ार कर रहे हैं। अभी साढ़े ग्यारह बज रहे थे और भावरों का मुहूर्त वही रात दो ढाई बजे से था। लगभग तीन घंटे मैं शांति से आराम से रह सकता था। कमरे की बालकनी में एक कुर्सी पड़ी हुई थी और सबसे अच्छी बात ये थी कि वहाँ से बैठकर पूर्णिमा का चांद साफ दिखाई दे रहा था। आज चांद जैसे मानो मेरे कितने करीब था। दो बजे का मुहूर्त था और तीन बज चुके थे मुझे वहीं बैठे हुए। लोगों को चिंता हुई तो किसी ने कहा, उत्कर्ष को ले आओ भाई, वो कॉल रिसीव नहीं कर रहा है, शायद उसकी आंख लग गई है। तो मानवी का छोटा भाई दीपक मेरे रूम में बिना नॉक किए ही आ गया, या शायद मुझे नॉक की आवाज़ ही नहीं आई थी। वो मेरी कुर्सी के पीछे खड़े होके बोलता है, जीजू आपको सब बुला रहे हैं। तीन चार बार उसके कहने पर भी जब मैं कुर्सी से नहीं उठा तो वो मेरे पास आया और रोने लगा। पता नहीं ऐसा उसने क्या देख लिया था। थोड़ी देर बाद उस लॉन में जितने भी लोग थे उन सबकी आंखों में आंसू थे। शायद इन लोगों की खुशी को किसी की नज़र लग गई थी आज। लेकिन जब मेरी नज़र मानवी पर गई तो वो वहाँ बैठकर हल्के हल्के मुस्कुरा रही थी। उसकी सहेलियों ने उससे कहा, तुम हंस रही हो, पत्थर दिल हो क्या मानवी? अब मानवी बोलती है, अरे तुम सब पागल हो, उत्कर्ष दुनिया छोड़ के थोड़ी गए हैं, उत्कर्ष तो अपनी दुनिया के पास गए हैं। क्या? कैसी दुनिया? कौन सी दुनिया के पास? उसने कहा, उर्वीन। और फिर आसमान की तरफ मुंह करके बोलती है, उत्कर्ष जी आपको आपकी doosri shadi मुबारक, doosri shadi बहुत मुबारक।
तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी doosri shadi। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। तो ऐसी ही और भी मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए जुड़े रहिए kitabii Gapshap के साथ। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए जल्दी जल्दी और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलूंगी अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए, खुश रहिए।